सत्यनारायण भगवान की कथा हो या फिर पूर्णिमा की कथा हो या जन्माष्टमी हो, सभी में पंचामृत ज़रूर बनाया जाता है। तो आज हम आपके साथ पंचामृत की रेसिपी शेयर करने जा रहे हैं। पंचामृत को पांच चीज़ों से बनाया जाता है: घी, शहद, चीनी, दही और दूध। पंचामृत में इन सभी चीज़ों को एक सही रेशो में डालने से ही पंचामृत बनता है। पंचामृत में घी का दुगना शहद, शहद की दुगनी चीनी, चीनी की दुगना दही और दही का दुगना दूध डलता है। तो हमने यहाँ पर लिया है घी, शहद, चीनी, दही और दूध। हमने इन सबको उसी रेशो में लिया है। थोड़े से मखाने काट कर लिए हैं, गोला कद्दूकस करके लिया है और तुलसी दल ली है। सब चीज़ों को हमने जो रेशो आपसे बताया है उसी में लिया है। सबसे पहले दही को थोड़ा सा हम फेंट लेंगे। दही एकदम ठंडा लेना है और दूध हमें कच्चा लेना है। अगर दूध, दही, घी सब गाय का मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है। अब हम सबसे पहले मिक्सिंग बाउल में दही डाल देंगे और उसमें हम दूध डाल देंगे। अब हम इसमें डालेंगे शहद, चीनी और घी। इन सब चीज़ों को डालने के बाद हम इसको अच्छी तरह से दो तीन मिनट तक इसी तरह से लगातार चलाते जाएंगे, जिससे हमारी चीनी भी घुल जाएगी। आप चाहें तो पिसी हुई चीनी यूज़ कर सकते हैं, जल्दी घुल जाएगी। और सबको इस घोलने के बाद अब हम इसमें ये कद्दूकस किया हुआ गोला और मखाने डाल देंगे। इसमें और किसी भी ड्राई फ्रूट की ज़रूरत नहीं होती है, बस इन्हीं चीज़ों से मिलाकर पंचामृत बनाया जाता है। फिर तुलसी के पत्ते तोड़कर इसके अंदर डाल देंगे। और शहरों में जैसे कि गाय का दूध नहीं मिल पाता है तो थोड़ा सा गंगा जल उसमें डाल दें। अगर गाय का दूध है तो गंगा जल डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि गौ माता में तो सभी देवता वास करते हैं। हमारा पंचामृत बनकर तैयार है। तो आप पंचामृत की इस रेसिपी को ट्राई करें और फिर कमेंट करके हमें बताएं कि आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही हिट करें बेल आइकॉन को, जिससे नई वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलते रहेंगे। I hope आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। आप सभी को जन्माष्टमी की बहुत बहुत बधाई और इसी के साथ आप सभी को राधे राधे।